पवन सिंग, भूजपुरी सिनिमा के एक जानी मानी नाम, जिनोंनी अपनी गाईकी और अभिने से लाखो दिल जीते हैं, अब बिहार की राजनीती में अपने कदम बढ़ा रहे हैं। आए जानते हैं पवन सिंग के जीवन और करियर के बारे में। पवन सिंग का जन बिहार के आरा जिले में हुआ था। उनकी मात्रवूमी जोगहरी गाउं उनके शुरुवाती जीवन और संगीत करियर का मूल स्थान रही है। पवन सिंग की पहली लोगप्रियता उनके गाने ओर्णिया वाले से मिली जिसने उन्हें भोजपूरी संगीत उत्योग में एक मजबूत पहचान दिलाई। उनकी संगीत करियर की शुरुवात भदेया गाउं में हुई जहां उन्होंने स्थानी समहारों और उत्सवों में प्रस्तुतिय देना शुरू किया। पवन सिंग को उनके चाचा अजीत सिंग ने साइकिल पर बिठा कर संगीत सिखाने के लिए भदेगा गाउं लाए थे। जहां वे अपने बुआ के घर रहते थे। इस दोरान वे किसी भी अफसर पर गाने का मौका नहीं छोड़ते। चाहे शादी हो या जनम दिन की पाट उनके संगीत करियर की बड़ी सफलता तब मिली जब उनका गाना ओर्णिया वाली वाइरल हो गया और उन्हें व्यापक पहचान मिली। इस सफलता ने पवन सिंग को भोजपूरी सिनेमा में एक स्थापित नाम बना दिया। अगर जो एक ठोड़ी का विजाई ते गड़वा में उसमें स्टेज परग्राम में उनका जो रिकरडिंग वाला था जो माइक वला साउंड वाला वही रिकरडिंग किया नहीं इसके बाद उपर चाहर चला तो हर एक जगह उसमें कमांडर था। कमांडर में ट्रेक्टर में सब जगह चलने लगा। उसी समय से वह हीट किया। पहला हीट उहनियावली उसमें कुछ पैसा उनको मिलता था। प्रग्राम हम कराये थे विजाई मिला सुभा अईसा ही बजाई दे दिये वही हो गया। कोई कोई बना विजाई में कितना रुपय मिलता था। जो खुशी से दे दिये 500,000,000,000 जाएज चुट मिला उनका हुआ। आप लोग कैसे उनको आधे बढ़ाये? कहा नचाले कर जाते हैं। अंड करने मुघ्रांव को सब्सक्राइब के वर्मारी मगत्मतु पन्यएविक सब्सक्राइब करें। अब पवन सिंग अपनी सिनिमाई और संगीत सपलताव को लेकर राजनीती में कदम रख रहे हैं बिहार में जुनावी मौसम में उनके प्रवेश ने उत्सुकता और चर्चा का बातवरन बना दिया है उनके समर्थक और स्थान्य नागरिक देख रहे हैं कि क्या पवन सिंग अपने संगीत और सिनिमा की तर है राजनीती में भी अपनी अनूटी चाप छोड़ पाएंगे अडाल में क्या कुछ मूलें कि निर्दालीय चुनाव में तो देखते हैं मैं ईशें व्यव्टिव पर देखते हैं रुज्षा यहान तो अच्छा यहरा ईंनक्ärt रहा सब इनके सांद जूट रहा है सब हो जब जीत हो सकता है जीत भी सकते हैं आप लोग की इच्छा क्या है आप लोग से चाहते हैं कि मैरा रिलेटिव है हमारा हमारे बाल बच्चा है वह आगे बड़ जा तो रख्षा है अब मिलना जुल्ला उनसे होता है गिले देखें पांदर साल से नहीं होता है वहले तो हम लोग को कुछ हुआ हम में बेचारे सुबह में आया सरदांगी दिये यहीं पर इसके बाद बोले कि पकड़ी में उनके प्रग्राम सारा में बोले कि चाचा टाइम लागेगा तो आई बेवहार के बारे में बहुत अच्छा है अब ही भी हम लोग का मिलते है ना कहीं मिल जाए रास्ता में पवंद सिंग अपने बचपन के समय में काफी सुर्खिया बढ़ो रहे थे इनकी बदावलत ही वो विहार से लेकर के जारखंड तक जाते थे और चोटे-बोटे प्रग्रामों में हिस्सा लेते थे और धीरे-धीरे वो आगे बढ़े है मरकंडे सिंगा कहना ये भी है कि वो उनमें बेभारिकता है, सालिंता है, खमंड वो नहीं है, आज भी वो पैर चुर के परणाम करते हैं और एक नेता बनने की भी गुण है अब तो ये देखने वाली बात होगी कि लोकसभा का जो चुनावी परिणाम आता है, वहाँ की जनता उनको नेता बनाती है या अभी नेता तक ही रहने देती है लोकलेटिन के लिए भोश्पुर से गौरो से गौरो से